हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं डबल फ्रिल अम्ब्रेला स्लीव्स की कटिंग और स्टिचिंग पूरा वीडियो। ये हमने फैब्रिक लिया हुआ है। जब हम कुर्ती कट करते हैं तो उसके बैक और फ्रंट दोनों ही साइड से इस तरह से आपका फैब्रिक जो है बच जाता है स्लीव्स के लिए। इसमें प्रिंटेड स्लीव्स हैं ये, तो इसमें जो फ्लावर्स हैं उनकी फेसिंग एक तरफ है। तो जैसे आप स्लीव्स बनाएंगे इस तरह से, तो उसके लिए कटिंग करेंगे इस तरह से आपको डबल फोल्ड करना है। ये हम जो स्लीव्स का अपर पार्ट है उसकी कटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको जो हमें रेडी करनी है स्लीव्स वो है twelve inch, one inch extra लेंगे क्योंकि हाफ इंच ऊपर आर्म होल में चला जाएगा और हाफ इंच नीचे फ्रिल को अटैच करते टाइम चला जाएगा। तो यहाँ पर थर्टीन इंच पर हम मार्किंग कर लेते हैं और इसको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके इसको कट कर देते हैं। अब प्रिंटेड स्लीव्स हैं तो इसको कटने के लिए आपको एक स्टेप अलग से इसमें करना होगा। तो यहाँ पर आप प्रिंटेड स्लीव्स को कट करना भी सीख जाएंगे। देखिए ये दोनों की फेस जो है अपोजिट है, एक ऊपर की तरफ है एक नीचे की तरफ है। तो इसको एक ही तरफ आपको लाना है दोनों ही स्लीव्स में। तो इसके लिए इसको यहाँ से कट कर दीजिए। अब आपको इसको इस तरह से रखना है कि दोनों ही स्लीव्स का पैटर्न एक जैसा बन जाए। तो इसके लिए इसको इस तरह से घुमा करके यहाँ पर रख देंगे। देखिए दोनों ही स्लीव्स में ऊपर की तरफ जो फ्लावर्स हैं उनकी फेसिंग हो गई है। अब आपको आगे अपनी स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो उसके लिए यहाँ पर ये डबल फोल्ड है तो इसको फोर फोल्ड कर लीजिए क्योंकि दोनों स्लीव्स एक साथ हम इनको कट कर रहे हैं। बात करते हैं इसकी कपड़े की चौड़ाई की। तो यहाँ हमने इसकी चौड़ाई रखी है नाइन पॉइंट फाइव इंचेस। हमारा जो आर्म होल था उसकी थी हमारी सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस हमने लिया था। तो आर्म होल से तीन इंच एक्स्ट्रा हमने इस फैब्रिक को लिया है। यहाँ पर मार्क करेंगे थ्री इंच पर। ये हमारे जो ब्रेस्ट का साइज होता है उसका वन ट्वेल्थ यानी कि बारहवां हिस्सा होता है। हमारा ब्रेस्ट साइज थर्टी सिक्स था तो इसलिए मैंने बारहवां हिस्सा तीन इंच पर इसको लेकर इस तरह से आपको शेप डाल देनी है। अब यहाँ आगे मोहरी हमें रेडी करनी थी छः इंच, बारह इंच थी तो छः आधा और एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे इसको कटिंग के लिए। मोहरी में लूजिंग आप अपने अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। मुझे तैयार करनी थी बारह इंच इसलिए मैंने छः इंच पर मार्क किया है। अब जहाँ जहाँ से हमने मार्किंग की है इसको अच्छे से कट कर दीजिए। तो इस तरह से हमारी दोनों ही स्लीव्स यहाँ पर कट हो गई हैं। बट जो स्लीव्स होती हैं उसके फ्रंट पार्ट में आपको गहराई डालनी होती है, तो उसके लिए अपनी स्लीव्स को इस तरह से रख लीजिए। दोनों ही सीधी साइड या फिर दोनों ही उल्टी साइड अंदर की तरफ होनी चाहिए। यहाँ पर यहाँ जो कट लगा था ऊपर वहाँ से मार्किंग शुरू कर दीजिए। नीचे तक ये है हमारा टेन पॉइंट फाइव, तो इसका आधा हमें यहाँ पर लेना है तो ये हो जाएगा फाइव पॉइंट टू फाइव इंचेस। अब यहाँ से मार्किंग कर दीजिए वन इंच पर। अब इसको ऊपर और नीचे की तरफ मिला दीजिए कुछ इस तरह से। तो देखिए कितना इजी था ये स्टेप। किसी भी स्लीव्स में आप इसको ट्राई कर सकते हो। ये स्टेप, ये टिप्स है आपके लिए।
तो ये हो गई हमारे दोनों ही स्लीव्स के जो फ्रंट पार्ट है उनके लिए गहराई। अब बात करते हैं नीचे फ्रिल के लिए। तो फ्रिल की कटिंग करेंगे हम, तो उसके लिए जो हमारा फैब्रिक था ऑलरेडी उसी को लेना है। दोनों ही फ्रिल्स को इसमें से आपको कट करना है। तो सबसे पहले हम जो नीचे वाली फ्रिल है उसकी कटिंग करेंगे, यानी कि जो बड़ी वाली फ्रिल रहेगी उसकी। तो इसके लिए हम इसको डबल फोल्ड कर लेना है और फिर इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। देखिए थोड़ा और एक्स्ट्रा ले लेते हैं इसको। अब आपको इसको कॉर्नर के साइड से यहाँ पर इस तरह से उठाकर रख देना है। टोटली हमारा ये एट फोल्ड हो गया है। ये देखिए एट फोल्ड हो गया है। दोनों ही स्लीव्स के लिए एक साथ कटिंग कर रहे हैं हम। अब अपनी स्लीव्स को इस तरह से फोल्ड कर दीजिए बीच में से और इस कॉर्नर को उठाइए और इस स्लीव्स के साथ एडजस्ट करने की कोशिश कीजिए। देखिए यहाँ पर कवर हो गया है ऑलमोस्ट, तो यहाँ से आपको मार्किंग कर देनी है। किसी तरह की मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है, बस आपको यहाँ से इसको एडजस्ट करना है और इस तरह से हल्का सा राउंड में आपको इसमें मार्किंग कर देनी है। अब बात करते हैं फ्रिल की लंबाई की। यहाँ पर रख रही हूँ मैं छः इंच। जो बड़े वाला स्लीव्स है यानी कि नीचे वाला, वो है हमारा सिक्स इंच पर हमने इसके लिए मार्किंग की है। इन सभी मेजरमेंट्स को आपस में इस तरह से मिला दीजिए। अब ऊपर और नीचे जहाँ से हमने इसको मार्क किया हुआ है वहाँ से इसको कट कर देंगे। तो ये फ्रिल हमारे दोनों ही बाजू के लिए कट हो गई है एक साथ, लेकिन नीचे वाला पोर्शन बाद में हम इसके ऊपर वाले पोर्शन की कटिंग भी करेंगे। तो इस तरह से ओपन होने के बाद ये कम्प्लीटली देखिए इसमें एडजस्ट हो जाएगा ईजिली जब आपको इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर ये हमारी एक फ्रिल कट कर रेडी हो चुकी है। चलिए सेम तरीके से अपनी दूसरी वाली फ्रिल की कटिंग करते हैं। इसके लिए फिर से हमने अपनी जो ऊपर वाली स्लीव्स है उसको बीच में से फोल्ड कर लिया है। अब जो हमारे फैब्रिक बचा हुआ है इसी को हम इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे फिर से, फिर इसको फोर फोल्ड करेंगे इस तरह से, और अब एक कोने को उठाएंगे और इस तरह से रख देंगे। फिर से वहीं जो कॉर्नर है इसको एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर जैसे ही एडजस्ट हो जाएगा तो यहाँ पर मार्किंग कर देंगे। हल्की गोलाई में है इसलिए थोड़ा सा कम भी है अपनी स्लीव से, तब भी इजीली सेट हो जाएगा। यहाँ पर अब हम मार्किंग करेंगे फोर इंच पर। जो नीचे वाले स्लीव्स की फ्रिल थी हमने वो बनाई थी छः इंच पर, ये रखेंगे चार इंच पर, यानी कि दो इंच का गैप आप रख सकते हो। चाहे आप पाँच या सात, छः या आठ कितना भी लें, लेकिन दो से ढाई इंच का गैप इनके बीच में ज़रूर रखें। इस तरह से दोनों को ही कट कर लीजिए। ये देखिए हमारी अपर फ्रिल भी कट हो चुकी है। इस तरह से ये भी यहाँ पर ईजिली सेट हो जाएगी अगर आप इस तरह से कटिंग करते हैं। तो ये है हमारे दोनों ही फ्रिल, ये स्लीव्स है और ये दोनों फ्रिल हैं। अब इनको आपको दोनों बाजू के लिए बनाया है तो इसको यहाँ से साइड में से बंद है दोनों ही, तो यहाँ से इसको कट कर लीजिए ताकि हम इनको दोनों ही स्लीव्स में यूज़ कर सकें। यहाँ से इसको भी कट कर लीजिए।
इस तरह से ये हमारी दोनों ही बाजू के लिए कट कर रेडी हो गई है। चलिए अब इसकी हम स्टिचिंग करते हैं। स्टिचिंग के लिए हमने सबसे पहले जो दोनों फ्रिल है उनको लेना है और इस तरह से रख देना है। इस तरह से रख के इन दोनों को यहाँ से सिलाई लगाकर अटैच कर लीजिए ताकि हम दोनों ही फ्रिल्स को एक साथ अपनी बाजू के साथ अटैच कर सकें। ये हमने एक बड़े पैर वाली सिलाई लगाकर इनको अटैच कर दिया है। अब अपनी बाजू को लेना है आपको और सीधी साइड देखिए ऊपर की तरफ है बाजू की, और इस तरह से इसको रखें फ्रिल्स को और यहाँ पर इसको एडजस्ट करते हुए इसके ऊपर से सिलाई लगा देंगे तो दोनों ही फ्रिल्स हमारे इसके साथ अटैच हो जाएंगी। आधा इंच का मार्जिन रखते हुए हम इसके ऊपर से अच्छे से सिलाई लगा। फ्रेंड्स, इसी तरह से हमने काफ़ी ट्यूटोरियल आपके लिए डाले हुए हैं। काफ़ी तरह की कुर्ती के डिज़ाइंस के लिए हमने पूरे ट्यूटोरियल डाले हुए हैं, सभी तरह के प्लाजो डाले हुए हैं, शरारा, सभी तरह की ड्रेसेस हमने डाली हुई हैं। तो एक बार चैनल को चेक जरूर कर लीजिएगा और काफ़ी ट्यूटोरियल आपके लिए आते रहते हैं। तो देखिए यहाँ अटैच यहाँ पर हो चुकी है। अब इसके ऊपर से एक सिलाई हम और लगाएंगे ताकि ये मजबूती के साथ इसके साथ अटैच रहें, कहीं से निकले ना। तो इस तरह से यहाँ से एक सिलाई आप ज़रूर लगाइएगा। तो ये फ्रिल हमारी अटैच हो चुकी है। अब बात करते हैं इनको नीचे से फोल्ड करने की। तो उसके लिए एक और बेस्ट तरीका है हमारे पास, क्योंकि बाईस है यानी कि उरेब में है तो इसको मोड़ना काफ़ी मुश्किल है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसको इस तरह से सिंगल फोल्ड कर लीजिए। एक ही बार में इसको डबल फोल्ड करने की कोशिश ना कीजिए, ये मुश्किल रहेगा आपके लिए। तो इस तरह से इसको सिंगल फोल्ड करते हुए एक बड़े पैर वाली सिलाई लगा दीजिए। अब जैसे ही आप इसको डबल फोल्ड करेंगे तो ये अपने आप ही अच्छे से फोल्ड हो जाएगी। ये तरीका बेस्ट है, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही काफ़ी डिजाइन ड्रेसेस हमारे चैनल पर आती रहती हैं। छोटे छोटे टिप्स और बिगनर स्पेशल भी काफ़ी वीडियोस हैं, मेजरमेंट से रिलेटेड सभी टाइप के मेजरमेंट, शोल्डर, आर्म होल, अलग अलग साइज़ के अकॉर्डिंग सभी तरह की वीडियोस हैं, आप उनको भी एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए यहाँ हमने एक बार इसको फोल्ड कर दिया है, आप इस तरह से डबल फोल्ड कर लीजिए। बिल्कुल किनारे से इसकी सिलाई लगा देंगे तो ये अपने आप ही फोल्ड होता चला जाएगा। बहुत ही आसान तरीका है ये। ये चाहे आप प्लाजो को मोड़ रहे हैं नीचे से, घेरदार प्लाजो को, उसमें भी सेम तरीका यूज होगा और इस तरह की स्लीव्स में भी यही तरीका यूज होगा। अब जिस तरह से हमने ऊपर वाली फ्रिल को तैयार किया है नीचे से मोड़कर, बिल्कुल सेम तरीका है जो नीचे वाली है, इसको भी हम फोल्ड कर देंगे और अच्छे से इसको प्रेस करके सेट कर देंगे। ये देखिए कितना ईजिली हमने इनको फोल्ड कर दिया है, बहुत ही अच्छे से बिना किसी चुन्नट के ये बहुत अच्छे से तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए अब इसके जो नीचे वाली है उसको भी रेडी कर लेते हैं।
तो नीचे वाली फ्रिल को भी हमने अच्छे से मोड़ करके इसके ऊपर से अच्छे से प्रेस लगा दी है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारी रेडी हो गई है। अब बात आती है इसको साइड में से इसकी फिटिंग लगाने की। तो फिटिंग के लिए इस तरह से आपको उल्टा करके इसको फोल्ड कर लेना है। सभी फ्रिल्स को आगे से मिला लेना है ताकि ये ऊपर नीचे ना आए। और देखिए हमारी फिटिंग के लिए मार्किंग है। आप अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर मार्किंग कर लीजिए। यहाँ से इस तरह से फोल्ड करिए ताकि ये बाहर की तरफ ना दिखे और यहाँ से सिलाई लगा दीजिए। इसके अलावा अगर आप स्लीव्स की और आर्म होल की परफेक्ट कटिंग सीखना चाहते हैं तो उसके लिए भी स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है, किसी भी साइज़ के लिए उससे आप कटिंग कर सकते हैं। यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा है उसको कट कर दीजिए और इसमें हल्के हल्के आप जो है कट लगा दीजिए, इस तरह से कुट के डाल दीजिए ताकि आपकी स्लीव्स में कोई भी चुन्नट ना आए, शेप अच्छे से निकल कर आए और ना ही ये ऊपर की तरफ चढ़े। तो इस तरह से इसको सीधा कर लीजिए। सीधा करने के आप देख सकते हो कितनी सुंदर स्लीव्स हमारे यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी हैं। अपने ड्रेसेस के लिए, टॉप्स के लिए, ब्लाउज़ के लिए, किसी के लिए भी इसको ट्राई करें। तरीका बहुत ही अच्छा हमने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, इसलिए वीडियो हमारा पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं एक और नई बेहतरीन वीडियो में।